Hello everyone, welcome to Bluebell online study. Friends, आज हम 12 से लेकर 18 जुलाई 2023 के गिरिराज साप्ताहिक पेपर के सभी क्वेश्चंस को डिटेल्स में डिस्कस करेंगे, जो कि आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, अपने व्यूज़ भी दीजिए और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन ये पूछा गया था कि डिब्बी बोकरी पिरामिड हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? इसका आंसर है फ्रेंड्स कुल्लू। इसकी ऊंचाई में थोड़ा फ्रेंड कुछ पॉइंट्स का फ़र्क था, तो दोनों ही पॉइंट्स को ध्यान रखना है। ऊंचाई 6400 या 6408 मीटर बताई गई है। बुक में 6408 मीटर था और विकिपीडिया की बात करूं तो उसमें 6400 था, तो दोनों ही मैंने यहाँ पर ऐड कर लिया है। और इसके अलावा कुल्लू में और भी जितने इंपॉर्टेंट माउंटेन्स हैं उसके बारे में भी हम डिस्कस कर लेते हैं। जैसे दियो टिब्बा, ये भी स्थित है डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में, जिसकी ऊंचाई है 6001 मीटर। और इसके अलावा पार्वती पर्वत, ये डिस्ट्रिक्ट कुल्लू और स्पीति को जोड़ती है, जिसकी ऊंचाई है 6633 मीटर। और इसके अलावा इंद्रासन, इंद्रासन भी डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में ही स्थित है और इसकी ऊंचाई है 6220 मीटर। और इसके अलावा सोलांग, ये भी डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में स्थित है और इसकी ऊंचाई है 5975 मीटर। नेक्स्ट है इंदर किला, इंदर किला भी कुल्लू में ही स्थित है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स मेवा कंदनू। नेक्स्ट है उमाशिला, इसकी ऊंचाई है पाँच हज़ार दो सौ चौरानवे मीटर और ये भी डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में स्थित है। नेक्स्ट है देव टिब्बा, तो ये ध्यान रखना है देव टिब्बा और देव टिब्बा, वैसे इन दोनों में हाइट में तो कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों की ही हाइट 6001 मीटर है और ये भी स्थित है डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में। नेक्स्ट है शितिनधार, 5290 मीटर इसकी ऊंचाई है और ये भी स्थित है डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में। माउंटेन से रिलेटेड भी बहुत सारे एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये सभी इंपॉर्टेंट माउंटेन्स थे डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, कौन सी पर्वत श्रृंखला हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से अलग करती है? तो ये पूछा गया है कि हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से अलग करती है। इसका आंसर है फ्रेंड्स जास्कर पर्वत श्रृंखला। जास्कर पर्वत श्रृंखला हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से अलग करती है और जास्कर पर्वत श्रेणी भौगोलिक दृष्टिकोण से मोड़दार पर्वत श्रेणी है। यहाँ से भी क्वेश्चन बहुत सारे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, तो ध्यान रखना है जास्कर पर्वत श्रेणी भौगोलिक दृष्टिकोण से एक मोड़दार पर्वत श्रेणी है और ये हिमाचल प्रदेश के समांतर उत्तर में लद्दाख एवं दक्षिण में महान हिमालय के बीच स्थित है। जास्कर एवं लद्दाख श्रेणी के बीच में सिंधु नदी प्रवाहित होती है। उसके बाद नेक्स्ट है, शिमला में थल सेना का मुख्यालय कब स्थापित किया गया था? इसका आंसर है फ्रेंड्स अठारह ईस्वी में। हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट शिमला में थल सेना का मुख्यालय वर्ष 1964 में स्थापित किया गया था और उसके बाद 1941 में जो यहाँ पे थल सेना का मुख्यालय था उसे शिमला से दिल्ली शिफ्ट कर लिया गया था 1941 में। अठारह ईस्वी में शिमला को भारत के ब्रिटिश राज की ग्रीष्मकालीन राजधानी के रूप में घोषित किया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैतून की खेती को बढ़ावा देने के लिए हिमाचल प्रदेश का सहयोग कौन सा देश कर रहा है? इसका आंसर है फ्रेंड्स इटली।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्टूबर 2023 में होने वाले क्रिकेट विश्व कप के दौरान हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला क्रिकेट स्टेडियम में कितने मैच खेले जाएंगे? इसका आंसर है फ्रेंड्स पाँच। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना का कौन सा सबसे पुराना लैंडिंग पोत 36 वर्ष तक देश की सेवा करने के बाद मई 2023 को सेवामुक्त हो गया? इसका आंसर है फ्रेंड्स I N S मगर। ये नाम याद रखना है, I N S मगर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की पहली महिला अध्यक्ष मई 2023 में किन्हें नियुक्त किया गया है? इसका आंसर है फ्रेंड्स रवनीत कौर जी को। रवनीत कौर जी को भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। वे इस पद पर नियुक्त होने वाली भारत की पहली महिला है और पाँच साल या फिर पैंसठ वर्ष की आयु तक वो सेवा करेंगी। रवनीत कौर पंजाब कैडर की 1988 बैच की अधिकारी है। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के पूर्व चेयरमैन अशोक गुप्त का कार्यकाल पूरा होने के बाद अक्टूबर 2022 से ये पद खाली पड़ा था। तो इस प्रकार से रवनीत कौर जी पूर्व चेयरमैन अशोक गुप्त जी का स्थान लेंगी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उनचासवां जी सेवन शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? इसका आंसर है फ्रेंड्स जापान के हिरोशिमा में। और जी सेवन के बारे में बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उनको भी जान लेते हैं। जी सेवन का पर्टिकुलर कहीं पर भी हेडक्वार्टर नहीं है। हर साल इसे जिस देश में आयोजित किया जाता है वहीं पे जी सेवन का कार्यालय बन जाता है। जी सेवन में जापान, संयुक्त राज्य America, United Kingdom, Canada, Germany, France और इटली का एक समूह है। तो इन सभी देशों के नाम याद रखना है। और इसके अलावा इसकी अध्यक्षता हर साल सदस्य देशों में घूमती रहती है। तो इन सातों देशों में इसकी जो अध्यक्षता है वो घूमती रहती है। और इस साल जी सेवन की अध्यक्षता कौन कर रहा है? जापान। तो ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर का नया सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? इसका आंसर है फ्रेंड्स लिंडा याकारिनो को। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के किस अभिलेख में मौर्यकालीन अर्थव्यवस्था के बारे में जानकारी मिलती है? इसका आंसर है फ्रेंड्स रुम्मिनदेई अभिलेख। अशोक अपने राज्य अभिषेक के 20 साल के बाद लुम्बनी आया था। रुम्मिनदेई या लुम्बनी लेख में मौर्यकालीन कर व्यवस्था की जानकारी मिलती है, इसीलिए इसे आर्थिक अभिलेख भी कहा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो सक्रियता को मापने वाले उपकरण का क्या नाम है? इसका आंसर है फ्रेंड्स जी एम काउंटर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, संज्ञानवादी पद्धति के जनक कौन थे? इसका आंसर है जिन प्याजे व ब्रूनर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार कब प्रारंभ हुआ था? इसका आंसर है फ्रेंड्स उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ में हुई थी। ये भारत सरकार द्वारा खेल में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों को दिया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉफ्टवेयर व हार्डवेयर का मिश्रण क्या कहलाता है? इसका आंसर है फ्रेंड्स फर्मवेयर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, farm dependence to self reliance पुस्तक के राइटर कौन है? इसका आंसर है फ्रेंड्स बिमल जलान जी। और इसके अलावा रजनी के मंत्र इसके राइटर है पीसी बाला सुब्रमण्यम जी। नेक्स्ट पुस्तक का नाम है विल पावर, जिसके राइटर है सोजाड़ मार्जाने जी और ये पूर्व महिला हॉकी के कोच भी रह चुकी हैं। ये दोनों ही पुस्तक इतिहास से संबंध रखते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.